जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पार्ट 29। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर दोस्तों इस समय इंडियन आर्मी की एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, जिसमें हम 500 क्वेश्चन आपको लेकर आए हैं जनरल नॉलेज और साइंस के। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होगा वो स्टार्ट होगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 421 से, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 420 तक हम ऑलरेडी करा चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो उन वीडियोस का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर जरूर देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 421 है दोस्तों, orange is rich source of vitamin dash, ठीक है। निम्नलिखित में से सॉरी संतरे में विटामिन डैश प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ऑप्शंस हैं vitamin A, vitamin B, vitamin D और विटामिन सी। तो संतरे में दोस्तों जो विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो है दोस्तों विटामिन सी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 422, melting point of ice is, बर्फ का गलनांक डैश है। ऑप्शन है आपके 40 डिग्री सेल्सियस, 50 डिग्री सेल्सियस, 1000 डिग्री सेल्सियस और 0 डिग्री सेल्सियस। तो दोस्तों बर्फ का जो गलनांक होता है वो होता है 0 डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों eight two seven two zero two double nine one nine. अगर आपके पास में इंडियन आर्मी का कोई भी QUESTION PAPER पड़ा हुआ है तो अभी भी आपके पास में टाइम है, आप हमें भेज सकते हैं और उसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वो मैं इस वीडियो की जो इस सीरीज की जो आने वाली वीडियोस हैं उनमें मैं शामिल करूंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 423 है दोस्तों, ब्रास कंटेन्स डैश, पीतल में डैश शामिल होता है। ऑप्शन है आपके copper and tin, copper and silver, copper and nickel and copper and zinc. तो दोस्तों पीतल जो है वो एक मिश्र धातु है और इसमें कॉपर एंड जिंक यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। कॉपर और जिंक इसमें जो है वो शामिल होते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 424 यानी कि 424, मेंडलीव की आवर्त सारणी किस पर आधारित है? ऑप्शन है आपके परमाणु घेरा, परमाणु भार, परमाणु आयतन और परमाणु संख्या। तो दोस्तों मेंडलीव की जो आवर्त सारणी थी वो एटॉमिक वेट यानी कि परमाणु भार पर जो है वो आधारित है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 425, which of the following is a major component of biogas. निम्न में से कौन बायोगैस का मुख्य घटक है? तो दोस्तों बायोगैस का मुख्य घटक इनमें से कौन सा है? ऑप्शंस हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, मीथेन और हीलियम। तो क्वेश्चन नंबर 425 का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी मीथेन, ठीक है।
चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 426, blood is purified in which part of body? मनुष्य के शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है? ऑप्शन हैं आपके किडनी, लंग्स, हार्ट और आंत, ठीक है, इंटेस्टाइन। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 426 का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए किडनी, यानी कि गुर्दे। मनुष्य का जो शरीर का जो दोस्तों हमारा रक्त होता है यानी कि ब्लड होता है उसको किडनी जो है वो प्यूरिफायर का काम करती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, लेकिन उससे पहले मैं आपके लिए बता दूं कि दोस्तों ये हमारे चैनल पर जो है वो पार्ट 29 चल रहा है, पार्ट 28 मैं ऑलरेडी करा चुका हूं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो पार्ट मैं करा चुका हूं वो सभी पसंद आए होंगे और आगे भी आप हमारे साथ में इसी तरह बने रहेंगे। तो 427 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु को लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनता है? ऑप्शन हैं आपके एल्यूमिनियम, तांबा, क्रोमियम और टिन। तो क्वेश्चन नंबर 427 का दोस्तों जो सही आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन सी क्रोमियम, ठीक है। जब लोहे के साथ में दोस्तों क्रोमियम के लिए मिक्स किया जाता है तो स्टेनलेस स्टील जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 428 है दोस्तों, आकाशीय पिंडों को देखने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? ऑप्शंस हैं टेलीस्कोप, बायोस्कोप, पेरिस्कोप और माइक्रोस्कोप। तो क्वेश्चन नंबर 428 का दोस्तों आपका सही आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन ए टेलीस्कोप, ठीक है। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 429। 429 नंबर क्वेश्चन है, where is the sun temple located? सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं कोणार्क, मदुरै, चेन्नई और गोवा। तो दोस्तों कोणार्क मंदिर जो है, सॉरी सूर्य मंदिर जो है वो कोणार्क में स्थित है, यानी कि उड़ीसा में। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 430, महाभारत किसने लिखा था? Who wrote Mahabharata? Options हैं कालिदास, वेद व्यास, वाल्मीकि और सूरदास। तो क्वेश्चन नंबर 430 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी वेद व्यास। महाभारत के रचयिता कौन थे? वेद व्यास थे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपको एक बहुत बड़ी जो आपकी कंफ्यूजन है उसको दूर कर देना चाहता हूं। इस समय दोस्तों एक फेक न्यूज चल रही है जो कि इंडियन आर्मी में एज को रिलैक्सेशन देने की बात चल रही है कि मतलब आपके लिए एज में जो है वो 2 साल की छूट मिलेगी। लेकिन दोस्तों हो सकता है इस खबर को सुन के आपके लिए बुरा लगे, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फैक्ट बता रहा हूँ क्योंकि मैं आर्मी में जॉब करता हूँ, जिसकी वजह से मुझे अंदर की बातें जो है वो पता हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये पॉइंट उठाया जा रहा है बहुत सारे राज्य सरकारों की तरफ से भी और बहुत सारे नेताओं की तरफ से, बहुत सारे जो है वो ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कि इंडियन आर्मी में जो कोरोना की वजह से दो साल की जो है वो कैंडिडेट्स को एज में रिलैक्सेशन दिया जाए। लेकिन आपको मैं क्लियर कर दूं, इंडियन आर्मी की तरफ से अभी तक इस पर कोई भी ऑफिशियल बयान नहीं आया है। तो अभी कोई भी अगर आपसे ये बोलता है कि आपकी जो एज में रिलैक्सेशन मिल गई तो बिल्कुल गलत खबर होगी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 431, where is the capital of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी है वो है दो, नंबर वन शिमला और नंबर टू धर्मशाला। ठीक है, गर्मियों में हिमाचल प्रदेश की राजधानी होती है शिमला और सर्दियों में धर्मशाला। तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन ए आपका एकदम सही आंसर होगा। ठीक है, अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 432, 430 नंबर क्वेश्चन है हमारा, the Indian Institute of Science is located. भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो स्थित है दोस्तों वह कहाँ पर है? बेंगलोर में। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 433, 433 नंबर क्वेश्चन होगा आपका, where is the headquarters of International Cricket Council located? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आईसीसी का जो मुख्यालय है वो यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में है और उसके दुबई शहर में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 433 का सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 434। तो 434 नंबर क्वेश्चन में दोस्तों काफ़ी मिस्टेक हो गई है मुझसे। यहाँ पर मैं ये क्वेश्चन टाइप कर रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो कारगिल युद्ध हुआ था वो कब हुआ था, लेकिन इस क्वेश्चन के मैंने ऑप्शन टाइप कर दिए, क्वेश्चन मैंने पुराना वाला ही रहने दिया, जिसकी वजह से ये क्वेश्चन दोस्तों गलत हो गया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को दोस्तों हम कल कराएंगे, जो कल का पार्ट आएगा पार्ट नंबर 30, उसमें हम 15 की जगह 16 क्वेश्चन आपको लेकर आएंगे। अब चलते हैं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 435। तो 435 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, how many fundamental rights are there in our constitution? हमारे संविधान में कितने मूल अधिकार हैं? तो दोस्तों हमारे संविधान में जो इस समय मूल अधिकार हैं वो कितने हैं? 6 हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका एकदम सही आंसर होगा। तो दोस्तों क्षमा चाहता हूँ कि आज थोड़ी सी मिस्टेक होने की वजह से ये क्वेश्चन गलत हो गया है, तो इस क्वेश्चन के लिए हम कल कराएंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं इंडियन आर्मी वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो कारगिल युद्ध हुआ था उसका क्वेश्चन डाल रहा था, ऑप्शन डाल चुका था, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन डालना भूल गया, तो सॉरी दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर देना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।